सो हेलो एवरीवन, आज हम डिस्कस करेंगे chromatography के बारे में। और chromatography जो है आपके ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। मेनली आपका लेबोरेटरी में यूज होता है, बट थ्योरेटिकली हम लोग पढ़ते हैं क्योंकि जब आपको थ्योरेटिकली पता होगा तभी आप एक्सपेरिमेंटली उसको परफॉर्म कर सकते हो, ठीक है। सो chromatography एक लेबोरेटरी टेक्निक है, आपको पता ही है। Second one is it is separation of mixture. कहाँ पे यूज होता है मिक्सचर को सेपरेट करने में कि मिक्सचर में कितने कंपोनेंट हैं, ठीक है, ये डिटेक्ट या पहचान करने के लिए हम इसको परफॉर्म करते हैं, ठीक है। इसमें टू फेजेस होती हैं, मतलब फेजेस का ये मतलब है कि आप दो सिस्टम कह सकते हो, फेजेस को यहाँ पे सिस्टम कह सकते हो। एक होता है आपका mobile phase और दूसरा होता है आपका stationary phase. Mobile phase, mobile means होता है कोई चीज़ अगर मूव कर रही है तो उसको हम बोल देते हैं mobile phase. कोई चीज़ अगर एक जगह पे स्थिर है तो उसको हम बोल देते हैं stationary phase, ठीक है। तो जब भी आप परफॉर्म करोगे आपको टू फेजेस दिखेंगी, टू फेजेस आप लोगे, एक आप stationary phase लोगे, दूसरा आप mobile phase लोगे, ठीक है। सेपरेशन किस पे बेस्ड है? ये बेस्ड है डिफरेंट पार्टीशनिंग। पार्टीशनिंग मतलब tendency to move from each other, ठीक है, एक दूसरे से सेपरेट होना, ये टेंडेंसी क्या कहलाती है? पार्टीशनिंग। और ये दोनों फेजेस में होती है, मोबाइल और stationary phase में, ठीक है। आपका chromatography जो है डिफरेंट टाइप्स का होता है, जैसे thin layer chromatography, column chromatography and paper chromatography, ठीक है। अदर बहुत सारी है, जैसे gel chromatography, ion exchange chromatography, ठीक है, gas chromatography like that, liquid chromatography, बहुत सारे टाइप्स की chromatography है। मेजरली जो हम लैब में यूज़ करते हैं ये आपका thin layer, column and paper chromatography. Paper chromatography का कम यूज़ किया जाता है, थिन लेयर और column chromatography का majorly pharmaceutical, forensic science, research laboratory में इसका हम यूज़ करते हैं for detection of different component present in the mixture, ठीक है ना। फिर हम टीएलसी का लेबोरेटरी में अगर आप परफॉर्म करोगे तो आपको क्या-क्या उसकी उसमें उसमें क्या-क्या आपको चीज़ें चाहिए। तो सबसे पहले जो आपको चाहिए होता है एक ग्लास, एक आपको बीकर चाहिए होता है, या हम इसको टीएलसी चैम्बर बोल सकते हैं। stationary phase में आपको एक प्लेट चाहिए होती है जिसको हम बोल देते हैं टीएलसी प्लेट, और इस पर आपका कोटिंग, एक मटेरियल कोटिंग, मटेरियल कोटेड होता है इस टीएलसी प्लेट पे। टीएलसी प्लेट जो बनी होती है एल्युमिनियम फॉइल होती है, और इसके ऊपर आपका stationary phase होता है। इसमें आप सिलिका डिफरेंट कंपाउंड आप कोटेड पा सकते हो। मेजरली हम सिलिका ही यूज़ करते हैं। लेबोरेटरी में आप जाओगे तो सिलिका वाइट कलर का इस पर क्या होता है, बाइंडेड होता है, और एल्युमिनियम की ये बनी होती है, उसके ऊपर आपका क्या होता है, सिलिका होता है।
दूसरा मैंने यहाँ पे एक आपको मेजरिंग सिलेंडर दिखाया है। मेजरिंग सिलेंडर में क्या है, सॉल्वेंट भरा हुआ है, ये लिक्विड होता है और इसको हम mobile phase बोलते हैं। और ये आपका जो टीएलसी मैंने बताया है कि इसके जो आपका सिलिका कोटेड होता है एल्युमिनियम फाइल पे, ये आपका कैसा होता है, stationary phase होता है, ठीक है। तो इसमें सबसे पहले एक्सपेरिमेंट परफॉर्म करने के पहले हम इसमें क्या करेंगे, एक लाइन खींचते हैं जिसको हम एक बॉटम लाइन बोलते हैं, जो बॉटम नीचे की तरफ होती है। एक सॉल्वेंट फ्रंट मतलब यहाँ तक आपको mobile phase क्या करना है, मूव कराना है इस सिलिका मटेरियल के सिलिका मटेरियल पर, ठीक है। इसको हम इसलिए यहाँ तक मूव कराना है, इसलिए सॉल्वेंट फ्रंट बोल दिए, इसको हम बॉटम और बेस लाइन बोल दिए, ठीक है। फिर आपका आता है यहाँ पे एक और एक चीज़ लेते हैं कैपिलरी ट्यूब, ठीक है। इस कैपिलरी ट्यूब की दोनों साइड से ओपन होती है और इसकी हेल्प से हम क्या करते हैं, एक स्पॉट लगाते हैं जिस मिक्सचर को आपको सेपरेट करना है, जिस मिक्सचर से आपको कितने कंपोनेंट है ये चेक करना होता है। तो यहाँ पे हम इस टीएलसी इस टीएलसी प्लेट को हम किसमें रख देते हैं, एक जो चैम्बर आपका टीएलसी चैम्बर है इसमें रख देते हैं। और इसमें क्या हम फिलअप करते हैं, पहले हम फिल कर लेते हैं आपका जो mobile phase है, इस डिफरेंट सॉल्वेंट इसमें यूज़ करते हैं। तो थोड़ा हमने ले लिया, मान लो इसमें वाटर सॉल्वेंट ले लिया, यहाँ तक फिल किया, फिर इसमें हम टीएलसी टीएलसी रखा, ठीक है। ऐसे रखते हैं कि ये आपका जो स्पॉट है इस सॉल्वेंट से थोड़ा ऊपर है। फिर क्या करते हैं, आप थोड़ी देर वेट करोगे तो ये मिक्सर से सारे कंपोनेंट अपनी अपनी पोजीशन ले लेंगे, मतलब अलग हो जाएँगे। और ये हेल्प करता है आपका जो सॉल्वेंट सिस्टम मूव कराने में, जो आपने स्पॉट लगाया है stationary phase पे, ठीक है। तो इसमें तीन कंपोनेंट है, तीन आपके सेपरेट हो जाएँगे। और इसका जो डिस्टेंस है यहाँ से इससे डिस्टेंस क्या है, ये तीनों डिफरेंट है। तो इसको हम बोलते हैं, एक फार्मूला होता है आर एफ, मतलब रिटेंशन फैक्टर किस कंपोनेंट का कितना है, तो उसके बेस पे हम एक फार्मूला यूज़ करते हैं, distance travelled by solute and distance travelled by solvent system, ठीक है। तो इससे हम निकाल लेते हैं आर एफ वैल्यू। सपोज दे ये जीरो कितना मूव किया वन मीटर अपॉन सॉल्वेंट का कितना है, तो मान लीजिए वन पॉइंट फाइव है, ठीक है, इतने सेंटीमीटर मूव किया है। तो इसको हम डिवाइड करके इसका आर एफ वैल्यू निकाल लेंगे, ठीक है। तो ये मैंने आपको एक टी एल सी का कैसे लेबोरेटरी में परफॉर्म करोगे इससे रिलेटेड मैंने आपको बताया। इस बेसिक्स क्या होते हैं कि chromatography होता क्या है, कितने टाइप्स का होता है, ये आपको पता चला। नेक्स्ट लेक्चर हम जब भी बनाएँगे तो इसमें हम आपको बताएँगे कि टीएलसी का यूज करने के बाद हम ये जो कंपोनेंट है इसको हम कैसे सेपरेट करेंगे, अलग-अलग कैसे करेंगे, ठीक है। तो बने रहिएगा मेरे चैनल पे और एक एक करके हम आपको सारा डिस्कस कर लेंगे, आपको अच्छे समझ में आएगा, कोई आपको डाउट नहीं होगा। अगर कोई भी डाउट, थोड़ा भी डाउट है तो आप प्लीज़ कमेंट करिएगा मेरे चैनल पे। Okay, so thank you for that.